दोस्तों, वेब सीरीज इन दिनों एंटरटेनमेंट का जबरदस्त माध्यम है, है ना? netflix से लेकर अमेज़न प्राइम वीडियो तक कई सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर ढेर सारी शानदार वेब सीरीज हैं जो आपको थिएटर जाने की कमी महसूस नहीं होने देंगी। ये वेब सीरीज आप आराम से घर पर बैठकर आप घंटों देखकर एंटरटेनमेंट का मजा ले सकते हैं। इस लिस्ट में हम आपको उन छह वेब सीरीज के बारे में बताने जा रहे हैं जो बेहतरीन science fiction story पर बेस्ड हैं और netflix पर हिंदी में मौजूद हैं। मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा नंबर एक और नंबर चार के लिए, क्योंकि ये दुनिया के सबसे अच्छे science fiction web series हैं। अपनी जिंदगी में आपको इन्हें कम से कम एक बार तो जरूर देखना चाहिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अब तक इस चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो तुरंत चैनल SCRIBE कर लें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस लगातार मिलती रहें। SCRIBE करने के बाद bell icon दबाना बिल्कुल ना भूलें। चलिए अब जानते हैं netflix की top six best science fiction web series के बारे में। नंबर सिक्स, अल्टर्ड कार्बन। ये एक बेहद शानदार science fiction web series है जो netflix पर उपलब्ध है। ये वेब सीरीज science fiction के साथ-साथ एक्शन से भी भरपूर है जो आपको फुल एंटरटेनमेंट देगी। ये एक ऐसे इंसान की कहानी है जो मर चुका है, लेकिन उसे टेक्नोलॉजी के सहारे दोबारा जिंदा किया गया है। इसके बाद कुछ ऐसा होता है जो आपका दिमाग सन्न कर देगा। Number five, lost in space. दोस्तों, लॉस्ट इन स्पेस netflix की एक और शानदार वेब सीरीज है जो आपको अंतरिक्ष की दुनिया से और करीब से रूबरू कराएगी। इस वेब सीरीज के दो पार्ट हैं और दूसरा पार्ट तो बेहद ही जबरदस्त है। वेब सीरीज की कहानी एक ऐसे परिवार की है जो स्पेस पर एक मिशन के लिए जाता है, लेकिन वहां खो जाता है। इसके बाद कैसे एलियन उनकी मदद करते हैं, वेब सीरीज की कहानी शायद आपको बकवास लगे, लेकिन इसे बेहतरीन तरीके से फिल्माया गया है। वेब सीरीज का थ्रिल एलिमेंट आपको बांध कर रखेगा। इस मूवी को आपको एक बार जरूर देखना चाहिए, ये आपको अंतरिक्ष की दुनिया से रूबरू कराएगा। Number four, black mirror. दोस्तों, ब्लैक मिरर netflix के सबसे अलग और दिलचस्प वेब सीरीज में से एक है। इसमें दिखाया गया है कि कैसे टेक्नोलॉजी इंसान के आने वाले दिनों में इंसान की जरूरत होने के साथ-साथ आने वाले दिनों में कितनी खतरनाक साबित हो सकती है। ये आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि क्या वाकई टेक्नोलॉजी आपकी जिंदगी इतना प्रभावित कर सकती है। ब्लैक मिरर वेब सीरीज में दिखाया गया है कि कैसे टेक्नोलॉजी हमारी जिंदगी को बदल रही है और हमें एक अंधेरे भविष्य की ओर ले जा रही है। Number three, money heist. दोस्तों, 2020 की सर्वश्रेष्ठ netflix web series में से एक है ये, जिसे अपने स्पेनिश भाषा में ला कासा डी पेपल के नाम से भी जाना जाता है। ये सीरीज भले ही स्पेनिश में हो, मगर दुनिया भर के लोगों ने इसे खूब पसंद किया है। आज मनी हेस्ट netflix पर सबसे ज्यादा देखा गया गैर इंग्लिश शो है। अब तक इस शो के चार सीजन आ चुके हैं और 2021 में इसका पांचवां सीजन भी रिलीज किया जाएगा। नंबर टू, द क्राउन. दोस्तों 2020 में देखने के लिए सबसे अच्छी netflix सीरीज में से एक ये सीरीज है। अब तक की सबसे बेहतरीन netflix ओरिजिनल सीरीज भी है ये। इसने दुनिया भर में बड़े पैमाने पर दर्शकों को अपना दीवाना बनाया है। द क्राउन अब तक की सबसे महंगी टेलीविजन सीरीज में से एक है। इस netflix शो के कई सीजन में रानी एलिजाबेथ द्वितीय के समय की शानदार घटनाओं को दर्शाया गया है। हमारी लिस्ट में जो पहले नंबर पर है वो दुनिया का अभी तक का सबसे अच्छा netflix पर science fiction web series है, जिसे आपको एक बार तो जरूर देखना चाहिए। Number one, strange things. दोस्तों ये एक और जबरदस्त वेब सीरीज है जो आपको science fiction के साथ-साथ हॉरर का भी मजा देने वाली है। इस वेब सीरीज को छाछठ अवार्ड्स मिल चुके हैं। ये हिंदी में उपलब्ध है और आपको दंग कर देने वाली है। 2020 में आए netflix के सबसे बेहतरीन शोज में से एक ये है स्ट्रेंज थिंग्स। ये एक science fiction पर आधारित शो है और बच्चों से लेकर बड़ों तक हर किसी ने इसे सराहा है। इस शो में आपको सुपर नेचुरल एडवेंचर से लेकर हॉरर और सस्पेंस का भी मजा मिलेगा। इस शो में एक लड़की एलेवन और उसके दोस्त की कहानी को दिखाया गया है कि कैसे वो बच्चे होते हुए भी खतरनाक और अनजान चीजों का सामना करते हैं। तो दोस्तों ये थे netflix की top six science fiction web series. हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि इनमें से कौन-कौन सी वेब सीरीज को आपने देखा है और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और अगर आपने अब तक इस चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE कर लें और SCRIBE करने के साथ-साथ bell icon जरूर दबा लें। धन्यवाद।